हमें अक्सर ऐसा लगता है कि इस तनपान कराने वाली माता की नीन्द पूरी नहीं होती और वो दिन भर ठकी ठकी रहती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि रीसर्च ने बताया है कि इस तनपान कराने वाली माता हैं जो अपने शिशू को अपने पास ही सुलाती है वो जादा ग्यहरी नींद और अच्छी नींद ले पाती है आप ही सोचिए यदि शिशू रात को हमारे पास सो रहा हो तो जब भी वो उठे तो उसे संपान कराने के लिए हम सिर्फ अपने पास लेकर लेटे लेटे उसे दूद पिला सकते हैं और जब उसका हो जाएगा आप भी सो सकते हैं और शिशू भी लेकिन यदि शिशू दूर सो रहा हो किसी कौट या कृब में या दूसरे कमरे में तो मा को उठकर उसे लेकर दूद पिलाना और फिर उसके बाद वापस सुलाना इतनी देर में उसकी काफी नीन डिस्टर्ब हो जाती है उसके अलावा यदि मास तनपा न करा रही हो तो शिशू अगर रात को उठता है तो हमें उठकर एक अच्छी सेफ फीड बनाने के लिए पानी उबालना उसमें पाउडर सही मातरा में मिक्स करना और फिर उसको टेंपरेचर चेक करके शिशू को सही पॉस्टर में बिठाकर क्लीन बॉटल में दूद को डाल कर पिलाना और फिर वो सब चीजें वापस रखना और शिशू को बब दे के सुलाना यह काफी लंबा प्रक्रिया है जिसमें और समय लग सकता और मा की नीद और डिस्टर्ब हो सकती है तो आप अपने शिशु को कहा सुला रहे हैं हमें बताईए कॉमेंट्स में